नमस्ते दोस्तों, मैं Vicky Pansari कनीना। दोस्तों, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं नारियल के बारे में। आप लोगों ने नारियल कभी ना कभी ज़रूर खाया होगा, लेकिन आप लोगों ने सोचा है कि नारियल का उपयोग करके हम हमारे पशुओं की कई बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों देखिए, हमारे पशुओं को एक बीमारी हो जाती है, पेशाब में खून आने लग जाता है, Blood आने लग जाता है। और जब पशु के पेशाब में खून Blood आता है तो किसान काफ़ी परेशान हो जाता है। इस बीमारी का इलाज गुल्लर के फल से भी किया जाता है, जिसके बारे में मैंने एक वीडियो बना के पहले डाला था और हज़ारों किसानों ने गुल्लर का फल उपयोग किया और अपने पशुओं को ठीक किया। लेकिन कई जगह क्या होता है कि गुल्लर के फल मिलते नहीं हैं और किसानों को पहचान नहीं है। तो नारियल की पहचान भी आप अच्छे से कर सकते हैं और इसका उपयोग भी कर सकते हैं। आपको ये हर जगह उपलब्ध भी हो जाएगा। आपको करना क्या है, नारियल के अंदर की जो गिरी होती है ना, एक नारियल की गिरी लीजिए। मैं आपको ये जो मात्रा बता रहा हूँ, एक अडल्ट पशु की बता रहा हूँ। एक नारियल की गिरी लीजिए पूरी और उसको ग्राइंड कर लीजिए मिक्सी में, पानी में घोल के अपने पशु को पिला दीजिए। सुबह शाम दोनों समय, लगभग तीन से चार दिन आपको करना है, आपका पशु बिल्कुल ठीक हो जाएगा। लेकिन नारियल कौन सा लेना है आपको, नारियल बाजार में दो प्रकार के मिलते हैं, एक ड्राई नारियल, एक पानी वाला नारियल जिसके अंदर वाटर होता है। आपको पानी वाला नारियल लेना है, कच्चा नारियल लेना है। इस बात का विशेष ध्यान रखें, कच्चे नारियल की तासीर ठंडी होती है और जो ड्राई नारियल होता है उसकी तासीर गर्म होती है। अगर आपने ड्राई नारियल दे दिया तो आपके पशु की बीमारी और ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप इसका उपयोग कीजिए, सुबह शाम कीजिए, तीन से चार दिन आपके पशु के पेशाब में खून आना बंद हो जाएगा। उसके अलावा इसका एक और भी उपयोग है, अगर हमारे पशुओं को कहीं भी जख्म हो जाए, पशु के लग जाए चोट वगैरह, तो उसमें आपको क्या करना है, नारियल की जो ये जटा आप देख रहे हैं ना, ऊपर वाली ये जटा, इसको उतार के इसको आप अग्नि में जला दीजिए। जब इसकी राख हो जाए ना, उस राख को आप बिल्कुल बारीक ग्राइंड कर लीजिए। ग्राइंड करके और आप अपने पशु के घाव पे लगा दीजिए, तुरंत खून आना बंद हो जाएगा और उसका घाव भी भर जाएगा। इसके अलावा इसका एक और भी बहुत अच्छा उपयोग है, वो है इंसानों के लिए। इंसानों को बवासीर नाम की एक बीमारी हो जाती है। बवासीर बीमारी में इंसान काफ़ी परेशान हो जाता है, उसमें भी इसका उपयोग हम कर सकते हैं। इस जटा को जलाने के बाद जो राख बनेगी, जो भस्म बनेगी, उस भस्म का हमें करना क्या है, गाय के दूध से बना हुआ दही, उस दही में मिला के या उसके मट्ठे में मिला के एक एक चम्मच सुबह शाम लेनी है, पाँच दिन। बहुत ही अक्सीर नुस्खा है, देहाती ग्रामीण नुस्खा है, बहुत से लोगों ने मेरे को बताया था, तो आप इसका उपयोग कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि बवासीर जिस भी इंसान को हो जाती है उसको काफ़ी परेशानी होती है। तो इसी तरह के छोटे-छोटे ये फार्मूले आप उपयोग कीजिए, अपने पशुओं को स्वस्थ रखिए। देखिए देखिए इस समय लॉकडाउन चल रहा है और लॉकडाउन में हमारे पशुओं को कोई बीमारी हो जाए तो समय पे डॉक्टर नहीं पहुंचने पाते। इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि आप अपने पशुओं की ज़्यादा से ज़्यादा चिकित्सा स्वयं कीजिए, इस चिकित्सा को सीखिए। ये हमारी प्राचीन धरोहर है, इस धरोहर को आप विलुप्त ना होने दीजिए। आपके आसपास जितने भी पेड़ पौधे हैं उनका उपयोग कीजिए। साथ में आपकी रसोई घर भी आपके पशुओं के लिए एक चिकित्सालय है। रसोई घर में मिलने वाले खाद्य पदार्थ, औषधियाँ, उनका उपयोग करके आप अपने पशुओं को ठीक कर सकते हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने पशुओं पे देसी घरेलू दवाइयों का उपयोग कीजिए। वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हिंदुस्तान के सभी किसान भाइयों को पता चल सके कि पेशाब में खून आने की बीमारी में ज़्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है। गुल्लर मिल जाए तो दी बेस्ट है, गुल्लर ना मिले तो नारियल मिल जाएगा, नारियल से भी उपयोग हो सकता है। नारियल भी ना मिले तो हमारे घर में और भी बहुत सी औषधियाँ हैं जिसके बारे में आने वाले समय में मैं आपको बताऊंगा। धन्यवाद।